अगर आप palak paneer बनाने के बारे में सोच रहे हैं या फिर बेहद स्वादिष्ट कोई सब्जी बनानी है आपको, तो दोस्तों आप बिल्कुल सही वीडियो पे आए हैं। आज हम बनाने वाले हैं बेहद स्वादिष्ट पालक पनीर की सब्जी। वैसे तो सभी ये सब्जी बनाते ही हैं, बट दोस्तों इस तरीके से आप लोग नहीं बनाते होंगे, पूरी गारंटी है। एक बार इस तरीके से बना के देखिए palak paneer की सब्जी। अब आप बोलोगे कि इसमें ऐसी भी क्या खासियत है, दोस्तों वो तो आपको पूरी वीडियो देखने के बाद ही पता चलेगा। तो इसीलिए मैं बोल रहा हूँ आपको कि इस वीडियो को पूरा ज़रूर देखिएगा और एक बार बस इस रेसिपी को ट्राई करके देखिएगा। मेरी गारंटी है कि आपने ऐसी पालक पनीर की सब्ज़ी कभी नहीं खाई होगी, बल्कि ऐसी डिश आपने कभी ट्राई नहीं की होगी, इतनी टेस्टी। एक बार बस बना के देखिए। चलिए वीडियो को आगे बढ़ा लेते हैं।
हेलो फ्रेंड्स, मैं हूं chanchal, आप सभी का स्वागत है Rc food kendra में।
हेलो फ्रेंड्स, और मैं हूं राहुल, आप सभी का स्वागत है Rc food kendra में।
दोस्तों, हम एक बर्तन लेंगे और उसमें डाल देंगे एक गिलास पानी। पानी उबलने के बाद ये मैंने 500 ग्राम पालक लिए हैं और इसे रफली मैंने काट लिया है। और दोस्तों, इसके जो डंठल हैं ये देखिए, ये भी हम फेंकेंगे नहीं, इसे भी हम यूज़ करेंगे क्योंकि ये बहुत कच्ची हैं। तो डंठल को हमें फेंकना नहीं है, इसे भी यूज़ करना है क्योंकि इसमें भी बहुत आयरन और विटामिन होते हैं, तो इसे भी हम यूज़ करेंगे। आप चाहो तो इसे बारीक भी चॉप करके डाल सकते हो, बट ये हम पीसेंगे तो इसलिए मैंने इसे रफली ही चॉप किया है। पानी उबलने के बाद इसमें हम ये पालक डाल देंगे। तो ये देखिए दोस्तों, पानी उबल चुका है, हम ये पालक डाल देंगे। इसमें हाफ टी स्पून नमक डाल देंगे। एक मिनट के लिए ढक के छोड़ देंगे, हाई फ्लेम पे बॉईल होने देंगे पालक को। फ्रेंड्स, एक मिनट हो गए हैं और हम देख लेते हैं। तो ये देखिए पालक पक चुके हैं और गल के देखिए कितना कम हो गया है। तो अब हम गैस बंद कर देंगे और इसे रूम टेम्परेचर पर ठंडा करने के बाद इसे पीस लेना है मिक्सी में। तो चलिए पीसने के बाद मिलते हैं। अब एक कढ़ाई ले लेंगे और इसमें हम डाल देंगे तेल। आपके घर में जो तेल यूज़ होता हो वो तेल डाल लीजिएगा। तेल गरम होने के बाद एक चम्मच जीरा डाल देंगे। अब एक पिंच हींग डाल देंगे। ये दो प्याज है दोस्तों, इसे बारीक चॉप करके डाल देंगे, मिक्स कर लेंगे। दोस्तों प्याज हल्का सौते होने के बाद ये एक इंच अदरक का टुकड़ा और नौ से दस लहसुन की कलियां छील के कूट लेंगे। अब डाल देंगे।
मिक्स कर लेंगे और प्याज को गोल्डन ब्राउन कर लेंगे। प्याज हमारा गोल्डन ब्राउन हो गया है। अब ये टमाटर है दोस्तों, तो ये छोटे छोटे मेरे पास टमाटर है मिनी मिनी से, तो मैंने पाँच लिए हैं। अगर आपके पास मीडियम साइज़ के टमाटर हो तो दो ही टमाटर लीजिएगा। तो इसे भी बारीक चॉप करके डाल देंगे। स्वाद अनुसार नमक डाल देंगे। हमने पालक बॉईल करते टाइम भी आधा चम्मच नमक डाला था, तो उस हिसाब से स्वाद अनुसार नमक डाल देंगे। मिक्स कर लेंगे।
और दोस्तों इस चैनल को फटाफट सब्सक्राइब भी कर लीजिए और घंटे के आइकन पे ज़रूर हिट कर दीजिएगा, ऑल पे क्लिक कर लीजिएगा, आपको सभी वीडियोज़ की नोटिफिकेशन पहुंच जाएगी जो भी हम अपलोड करेंगे, तो आप वो रेसिपी देख पाएंगे। इस वीडियो को फटाफट लाइक ज़रूर कर दीजिए, क्योंकि आपको एंड में याद नहीं रहता और वीडियो आप देख के चले जाते हो ऐसे ही। तो लाइक कर दीजिए इस वीडियो को, क्योंकि ये रेसिपी बहुत ज़्यादा स्वादिष्ट बनने वाली है।
इसे ढक के दो से तीन मिनट तक टमाटर को पका लेंगे।
हमें करीब दो से तीन मिनट हो चुके हैं, चलिए एक बार चेक कर लेते हैं। ये देखिए टमाटर बहुत अच्छे से गल चुका है। तो दोस्तों ये हमने बड़े-बड़े साइज़ की थोड़ी चार मिर्चियाँ ले ली है, हरी मिर्च। इसको हम बिल्कुल बारीक चॉप करके डाल देंगे। अब दोस्तों ये हाफ टी स्पून हल्दी पाउडर, एक टीस्पून मिर्ची पाउडर, लाल मिर्च पाउडर, ये तीखी वाली लाल मिर्च है दोस्तों, और ये दो टीस्पून हमने धनिया पाउडर डाल दिया है। मैजिक मसाला एक पैकेट ये डाल देंगे। इन सबको एक बार मिला लेंगे। मिलाने के बाद दोस्तों इसे ढक के तीन से चार मिनट के लिए पकने देंगे, मसाला जब तक अच्छे से पक ना जाए।
तीन से चार मिनट हो गए हैं, देख लेते हैं। इसे एक बार मिक्स करने के बाद इसमें थोड़ा सा पानी डाल देंगे ताकि हमारे जो मसाले हैं वो अच्छे से पक जाएं। और इसे तीन से चार मिनट तक और पका लेंगे। ढक लेते हैं। तीन से चार मिनट बाद ढक्कन हटा के देख लेंगे और मिला लेंगे। अब दोस्तों ये जो पालक का पेस्ट है वो डाल देंगे। इसको रूम टेम्परेचर पर ठंडा करने के बाद जो हमने पीस लिया था, अब इसे मीडियम फ्लेम पे मिक्स कर लेंगे। इसे ढक के पाँच से छः मिनट तक पका लेंगे। दोस्तों चार से पाँच मिनट हो गए हैं, अब हम देख लेते हैं। इसे एक बार मिक्स करने के बाद हम इसे चार से पाँच मिनट के लिए और ढक के पका लेंगे मीडियम फ्लेम पे।
सो फ्रेंड्स चार से पाँच मिनट हमें हो चुके हैं। एक बार और चलिए इसको चेक कर लेते हैं। टोटल लेके दस से बारह मिनट हमें हो चुका है। अब इसको एक बार मिला लेते हैं।
अब दोस्तों ये हमने लिया है 250 ग्राम पनीर। आप चाहो तो ज़्यादा भी डाल सकते हो या कम भी डाल सकते हो, आप अपनी मर्ज़ी के हिसाब से डाल सकते हो। हम फिलहाल में 250 ग्राम पनीर डाल रहे हैं। ये हमने इतने बड़े बड़े क्यूब्स में कट किया है। आप चाहो तो अपने हिसाब से कट कर सकते हो इसको क्यूब्स में, छोटा या बड़ा। हम इसको डाल देंगे। अब थोड़ा केयरफुली मिलाए दोस्तों, आराम आराम से, क्योंकि पनीर टूट जाते हैं कई बार, तो थोड़ा आराम आराम से मिलाएं। चलिए हमने इसको मिला लिया है। अब हम इसको एक बार फिर से चार से पाँच मिनट के लिए ढक के और छोड़ देंगे।
अब दोस्तों देख लेते हैं एक बार। और ये देखिए दोस्तों, हमारी सब्जी बनके हो गई है रेडी। तो अब हम कर लेते हैं गैस बंद। चलिए दोस्तों सब्जी सर्व कर लेते हैं। एक दो पनीर के पीसेस। अब दोस्तों करछी ले लेंगे और इसमें तड़का तैयार कर लेंगे। इसमें तीन से चार चम्मच ऑयल डाल देंगे। तेल गरम होने के बाद इसमें डाल देंगे एक सूखी लाल मिर्च, आधा चम्मच देगी मिर्च। ये काश्मीरी मिर्च है दोस्तों, ये तीखी नहीं होती। इसे चम्मच से एक बार मिला लेंगे और गैस बंद कर देंगे। तड़का डाल देंगे इसमें। मैंने तो इसको दोस्तों चावल के साथ सर्व किया है। अब इसके ऊपर धनिए से गार्निशिंग कर लेंगे।
देखिए सब्ज़ी कैसी लग रही है ये, सबसे पहले आप देख लीजिए। तो मुझे बताइए एक बार कमेंट करके कि सब्ज़ी आपको कैसी लग रही है, ये वीडियो आपको कैसी लगी, कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। अगर कोई फरमाइश हो आगे आपकी, कोई रेसिपी देखनी हो या कोई फरमाइश हो तो आप वो भी हमें ज़रूर बताइएगा। देखने में तो सब्ज़ी बहुत ज़्यादा ज़बरदस्त लग रही है, लाजवाब लग रही है। चलिए इसको टेस्ट करते हैं। वैसे मैं आपको बता दूं कि मेरा सबसे फेवरेट जो सब्ज़ी है ना वो यही है, palak paneer. इसकी एक बहुत बड़ी वजह ये है कि दोस्तों ये बहुत ज़्यादा हेल्दी भी होता है और बहुत ज़्यादा टेस्टी भी होता है, बशर्ते सही तरीके से बनाया जाए तो। इस रेसिपी को मिस बिल्कुल मत कीजिएगा। अगर आप इसको मिस कर देते हैं तो एक बहुत अच्छी रेसिपी आप बनाना मिस कर देंगे। इस रेसिपी को बना के ट्राई कीजिए और मुझे बताइए कि आपकी रेसिपी कैसी बनी है। मुझे पूरा भरोसा है कि आपको बहुत ज़्यादा पसंद आएगी ये रेसिपी। ये देखिए, सो दोस्तों, सब्जी तो बनी है, बेहद स्वादिष्ट लाजवाब सब्जी बनी है, यकीन मानिए आपको मज़ा आ जाएगा ये रेसिपी ट्राई करके। दोस्तों इस वीडियो को शेयर ज़रूर कर दीजिएगा, बहुत मेहनत लगती है ये रेसिपीज़ बनाने में, तो आपकी भी जिम्मेवारी बनती है कि आप इस वीडियो को सबके साथ शेयर करें ताकि वो भी ये रेसिपीज़ देख सके। सभी के साथ शेयर कर दीजिएगा, लाइक शेयर कमेंट कर दीजिएगा, हमारे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिएगा। मैं आपको बता दूं कि ये है jeera rice हमने बनाया है इसके साथ खाने के लिए, क्योंकि मुझे पर्सनली चावल ज़्यादा पसंद है इसके साथ खाना। तो अगर आपको jeera rice की वीडियो दे-, देखनी हो, रेसिपी देखनी हो, वो उसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। अगर शाही पनीर, मटर पनीर या ऐसी और कोई भी रेसिपी देखनी हो, बहुत सारी रेसिपीज़ हम आपके साथ शेयर कर चुके हैं, वो अगर आपको देखना हो तो उसका भी लिंक आपको मिल जाएगा डिस्क्रिप्शन बॉक्स में, और वीडियो के एंड में भी हम डाल देंगे, आप वहाँ से जाके देख सकते हो। तो दोस्तों प्लीज़ एक बार इस रेसिपी को ट्राई ज़रूर कीजिएगा, बेहद स्वादिष्ट बनी है। अब हम मिलते हैं अगली वीडियो में एक और नई रेसिपी के साथ। जब तक के लिए bye bye and take care.
Bye bye and take care.